हेलो फ्रेंड्स, हमारे YouTube channel Financial Siksha में वापस स्वागत है। मुझे आशा है कि आप सब अच्छे होंगे। आज हम index funds के बारे में चर्चा करने जा रहे हैं। आप अगर हमारे वीडियोस रेगुलरली देखते हैं, आपको पता ही होगा कि जब भी हम इन्वेस्टिंग के बारे में बात करते हैं, हमेशा index funds को प्रेफरेंस देने को बोलते हैं। हमारे पिछले वीडियो Common sense investing में हमने एक्टिवली मैनेज्ड mutual funds और पैसिवली मैनेज्ड index funds को विस्तार से तुलना की है। कैसे index funds सभी mutual funds में बेहतर निवेश विकल्प है, आसान भाषा में चर्चा की है। आपने अगर अब तक वो वीडियो नहीं देखा है, कृपया आई बटन में क्लिक करके पहले देख लीजिए। चलिए सबसे पहले जानते हैं इंडेक्स फंड क्या है। ये एक प्रकार की म्यूचुअल फंड है जो शेयर बाजार की इंडेक्स को अनुसरण करते हैं। मार्केट का इंडेक्स जैसे कि NSE का Nifty 50 और BSE का sensex, इंडिया के टॉप कंपनियों के एक टोकरी के जैसा है। इंडिया के एंटायर stock market कैसा परफॉर्म कर रहा है वो ट्रैक करने के लिए 1979 में BSE ने sensex और 1996 में NSE ने Nifty 50 को इंट्रोड्यूस किया था। BSE Sensex में इंडिया के सबसे बड़ी 30 कंपनियां और Nifty 50 में कुल 50 कंपनियां शामिल है, इसीलिए ये दोनों इंडेक्स को इंडिया का ग्रोथ के साथ तुलना किया जाता है। शेयर बाजार में Nifty 50 और sensex के अलावा भी हर एक सेक्टर के परफॉर्मेंस को ट्रैक करने के लिए अलग अलग इंडेक्स भी होते हैं। उदाहरण के लिए IT sector के लिए IT index, automobile sector के ऑटो इंडेक्स, बैंकिंग सेक्टर के निफ्टी बैंक आदि। शेयर मार्केट में कुल 5000 से अधिक कंपनियां लिस्टेड है। उनमें से 50 या 30 कंपनियां किस बेसिस पे सिलेक्ट किए जाते हैं, आइए जानते हैं। सिलेक्शन के सबसे पहला क्राइटेरिया होता है फ्री फ्लोटिंग मार्केट कैप, यानी कि जो कंपनी का बाजार में ट्रेडिंग के लिए उपलब्ध शेयर्स के कुल मूल्य सबसे ज्यादा है। चलिए एक उदाहरण से बेहतर समझते हैं। IT sector के दो सबसे बड़ी कंपनी इन्फोसिस और TCS में से टोटल मार्केट कैप में TCS Infosys से 2.5 गुना बड़ी कंपनी है, लेकिन Nifty 50 में इन्फोसिस को TCS से आगे रखी गई है, क्योंकि इन्फोसिस के कुल शेयर्स में से 85% शेयर्स मार्केट में ट्रेडिंग के लिए उपलब्ध है, जो होता है 4.7 लाख करोड़ रुपये। बाकी 15% शेयर्स कंपनी के प्रमोटर्स के पास है। दूसरी तरफ TCS के केवल 28% शेयर्स ही ट्रेडिंग के लिए उपलब्ध है, जो है 3.4 लाख करोड़ रुपये। सिलेक्शन के दूसरा क्राइटेरिया ये है कि कंपनी को एक्सचेंज में लिस्टिंग होते हुए कम से कम 6 महीना कंप्लीट होना चाहिए। अगर कोई कंपनी फ्यूचर्स एंड ऑप्शंस में भी ट्रेडिंग होता है, फिर लिस्टिंग के 3 महीने में ही सिलेक्शन के लिए एलिजिबल हो जाएंगे। तीसरा क्राइटेरिया है लिक्विडिटी, यानी आसानी से खरीद बेच कर पाना।
इसके अलावा भी कंपनियों को सेबी के रूल्स एंड रेगुलेशंस को स्ट्रिक्टली फॉलो करना होता है। लगभग हर एक इंडेक्स के कंपनीज को यही तरीके से लिस्ट में शामिल किए जाते हैं और फ्री फ्लोट मार्केट कैप के हिसाब से परसेंटेज वाइज रैंक किए जाते हैं। यहाँ आप Nifty 50 के 1 से लेकर 10वां रैंक के कंपनीज के लिस्ट और इंडेक्स में उनके वेटेज कितना कितना है क्लियरली देख सकते हैं। फ्रेंड्स, आगे बढ़ने से पहले बोलना चाहता हूं कि ऐसा वैल्यूएबल वीडियो बनाने के लिए हमें बहुत समय और मेहनत लगता है। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आती है तो लाइक, शेयर और कमेंट्स करें और हमारा यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को ऑल पर सेट कर दे ताकि नया वीडियो का नोटिफिकेशन तुरंत पाए। शेयर्स के कीमत ऊपर नीचे होने के वजह से हर एक कंपनी के मार्केट कैप हर दिन कम ज़्यादा होता रहता है। प्रमोटर्स के होल्डिंग्स भी कम ज़्यादा होते हैं। इसलिए NSE और BSE ये लिस्ट को हर 6 महीने में रिव्यू करते रहते हैं और नई लिस्ट तैयार करते हैं। Nifty 50 और sensex के अपडेटेड लिस्ट आपको NSE और BSE के ऑफिशियल वेबसाइट पर मिल जाएंगे। लिंक हम डिस्क्रिप्शन में भी डाल देंगे। index funds को शेयर मार्केट के सबसे Safe investment क्यों माना जाता है? पहला कारण, देश के सबसे बड़े कंपनीज शामिल होने के वजह से index funds को स्टेबिलिटी मिलती है। इतनी बड़ी कंपनियों के डूबने का संभावना बिल्कुल ना के बराबर है। अगर बाय चांस 50 में से कोई एक डूब भी जाता है फिर भी इंडेक्स को ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा। दूसरा कारण, मार्केट इंडेक्स में अलग अलग सेक्टर के स्टॉक्स शामिल होने के वजह से हमें एक संतुलित डाइवर्सिफिकेशन मिलती है। Nifty 50 में कुल 13 और sensex में 11 सेक्टर के कंपनियां शामिल है। यहाँ आप क्लियरली देख सकते हैं कि Nifty 50 में 37.6% financial service, 12.6% IT, 12% energy, 9.8% consumer goods, 6% automobile, 4% health care sector के वेटेज है। पिछले 1.5 साल से IT sector down है, लेकिन फिर भी Nifty 50 index all time high पर है क्योंकि बाकी सेक्टर्स अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं। ये होता है डाइवर्सिफिकेशन का फायदा। तीसरा कारण है, index funds में स्टॉक सिलेक्शन और बाइंग सेलिंग में किसी का दिमाग नहीं लगता है। इंडेक्स के मूवमेंट के हिसाब से आपका पैसा निवेश हो जाता है। इसी वजह से index funds के एक्सपेंस रेशियो काफ़ी कम होता है। यहाँ फंड मैनेजर का गलती की कोई गुंजाइश नहीं होती। आपकी जानकारी के लिए फिर से बता दूं कि 88% actively managed mutual funds market index के बेंचमार्क को बीट नहीं कर पाते हैं। index funds में निवेश करने का सबसे बेस्ट तरीका क्या है? बिगिनर्स हमेशा SIP के जरिए index funds में निवेश करें। SIP हमें निवेश के प्रति डिसिप्लिन बनाता है और मार्केट के अप्स एंड डाउन्स के लाभ ऑटोमेटिकली मिल जाते हैं। अगर आपके पास लमसम इन्वेस्टमेंट के लिए पैसे हैं, सही टाइमिंग और इन्वेस्टमेंट स्ट्रैटेजी के साथ लमसम SIP से बेहतर रिटर्न दे सकता है। लेकिन उसके लिए आपके पास थोड़ी बहुत टेक्निकल नॉलेज होनी चाहिए। लेकिन बिना मेहनत के SIP के साथ लंबी अवधि में 12 से 15% की वार्षिक रिटर्न आराम से पा सकते हैं।
मैं पर्सनली निवेश के लिए index funds को प्रेफर करता हूँ। इंडिया के मार्केट इंडेक्सेस के अलावा भी ग्लोबल index funds में भी आप आसानी से निवेश कर सकते हैं। उदाहरण के लिए USA के S&P 500, Nasdaq आदि के index funds आपको हर एक डिस्काउंट ब्रोकर में मिल जाएंगे। Index funds में निवेश करने के लिए आप Zerodha coin, Groww, IND money आदि डिस्काउंट ब्रोकर्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही एक जरूरी विषय के साथ। तब तक के लिए bye bye, see you soon.